जहाँ जहाँ उनको इक्वल मौके नहीं मिलते वही Srikanth बोलता है I can, और वो उन मौक़ों को लड़ कर लेता है। जैसे कि हमने ट्रेलर में भी देखा कि वो हमारे एजुकेशन सिस्टम से लड़ जाता है, उनके खिलाफ केस करता है कि क्यों नहीं इलेवंथ में साइंस साइड मिल सकती किसी नेत्रहीन बच्चे को, और इस तरीके से उनके जीवन में हमेशा संघर्ष रहे हैं जिससे वो भागे नहीं। और फिल्म के अंदर बड़ा अच्छा डायलॉग भी है कि मैं भाग नहीं सकता, मैं लड़ सकता हूँ सिर्फ। तो फिल्म की बाकी चीज़ों की तारीफ एक तरफ और Rajkummar Rao की एक्टिंग एक तरफ। उन्होंने एक नेत्रहीन इंसान का किरदार निभाया और ऐसे ही निभाया है कि मतलब आपने सिनेमा में बड़े पर्दे पर लोगों को एक्टिंग करते देखा होगा, लेकिन ऐसी एक्टिंग बहुत कम देखने को मिली होगी और शायद आपको याद भी ना होगी इतनी अच्छी एक्टिंग कब लास्ट आपने किसी को करते हुए देखा। जय दोस्तों, मेरा नाम है राजेश और आप देख रहे हैं ओल्ड फेमस ऑनेस्ट रिव्यूज। मैंने मूवी देख ली है Srikanth और एक रात पहले ही मूवी देखी है, इसलिए मैं आज रिकॉर्ड कर रहा हूं ताकि सुबह सुबह टाइम से आपको रिव्यू मिल जाए फिल्म का और आप डिसाइड करें कि फिल्म देखनी है या नहीं देखनी। मेरे रेटिंग्स क्या हैं ये वीडियो के एंड में मैं बताने वाला हूँ। अब बात करते हैं फिल्म की कास्ट की। फिल्म के लीड रोल में है Rajkummar Rao जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं Srikanth Bolla का। ये एक रियल लाइफ बेस्ड कैरेक्टर है। तो Srikanth Bolla जो कि एक नेत्रहीन इंसान है और आज बहुत सक्सेसफुल है, बहुत बड़े बिजनेसमैन बन चुके हैं, उनकी कहानी पर ये फिल्म बनी हुई है। इनके अलावा फिल्म के अंदर Jyothika है जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं देविका। देविका Srikanth की टीचर रही हैं जब वो नेत्रहीन बच्चों के स्कूल में पढ़ने आए थे, वहां से अंत तक जहां पर वो सक्सेसफुल हो जाते हैं वहां तक उनका साथ देने वाली वो गुरु जिनको वो अपनी माँ के समान मानते हैं, उनको अपनी यशोदा मैया भी बुलाते हैं वो एक डायलॉग में। तो बहुत अच्छा कैरेक्टर है और बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने निभाया भी है। फिल्म के अंदर Alaya F भी है जो कैरेक्टर प्ले कर रही है स्वाति का। ये Srikanth का लव इंटरेस्ट है और बड़ी इंटरेस्टिंग एक लव स्टोरी है इनकी। फिल्म के अंदर भी वैसी I hope दिखाई हो। काफी अच्छी एक स्वीट कहानी है, स्वीट एक किरदार है और फिल्म देख के लगता है कि यार ठीक है, इस तरीके का भी प्यार होता है। फिल्म के अंदर Sharad Kelkar भी है जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं रवि का। रवि उनके दोस्त हैं, उनके बिजनेस पार्टनर हैं और उनको बहुत सपोर्ट करते हैं और उनको फंडिंग देते हैं इनिशियल डेज में, और आगे चल के दोनों साथ में नाम करते हैं, काम करते हैं। अभी भी वो लोग साथ में काम कर रहे हैं। फिल्म के एंड में उनको दिखाया भी जाता है। इनके अलावा Jameel Khan भी कैमियो करते हैं एपीजे अब्दुल कलाम का। तो फिल्म की मोटा मोटी कास्टिंग यही है। बात करते हैं फिल्म के प्लॉट की। फिल्म की कहानी दिखाई गई है साउथ इंडिया के एक गांव में जहां पर जन्म होता है Srikanth Bolla का, एक गरीब किसान परिवार के घर में। बहुत खुशियां होती है कि बेटा पैदा हुआ है, लेकिन जब पता चलता है कि बेटा नेत्रहीन है, नहीं देख सकता, तो वही खुशियां मातम में बदल जाती है। परिवार यह तक सोच लेता है कि बच्चे को मार दिया जाए, लेकिन एक जो ममता होती है वो उन्हें बचा लेती है और आगे चल के वही बच्चा स्कूल में पढ़ने जाता है तो वहाँ उसको परेशानियां होती है, लेकिन बहुत ब्रिलियंट होता है, बहुत तेज दिमाग का होता है। जहाँ नॉर्मल बच्चे तीस चालीस परसेंट ला रहे होते हैं वहाँ पे नब्बे नब्बे परसेंट ला रहा होता है। तो एक बहुत ब्राइट स्टूडेंट होता है, लेकिन देख नहीं सकता, तो परेशानी उसके जीवन में शुरुआत से ही रहती है। बच्चे बुली करते हैं, पढ़ाई के इक्वल मौके नहीं मिलते। यही कहानी का प्लॉट भी बनते हैं कि जहां जहां उनको इक्वल मौके नहीं मिलते वही Srikanth बोलता है I can, और वो उन मौकों को लड़ कर लेता है। जैसे कि हमने ट्रेलर में भी देखा कि वो हमारे एजुकेशन सिस्टम से लड़ जाता है, उनके खिलाफ केस करता है कि क्यों नहीं इलेवंथ में साइंस साइड मिल सकती किसी नेत्रहीन बच्चे को, और इस तरीके से उनके जीवन में हमेशा संघर्ष रहे हैं जिससे वो भागे नहीं। और फिल्म के अंदर बड़ा अच्छा डायलॉग भी है कि मैं भाग नहीं सकता, मैं लड़ सकता हूँ सिर्फ।
मैं भाग नहीं सकता, सिर्फ लड़ सकता हूँ।
और यही डायलॉग पूरी फिल्म का आधार भी है। Srikanth की कहानी आगे बढ़ती है, वो स्कूल पहुंचते हैं, स्कूल में एजुकेशन के लड़ाई करते हैं, फिर वो कॉलेज जाते हैं, कॉलेज में पढ़ने के लिए उनकी बहुत स्ट्रगल होती है, उनको क्रिकेट खेलने का सपना होता है, वो क्रिकेट भी खेलते हैं, फिर क्यों नहीं आगे खेल पाते, आप फिल्म देखें आपको समझ में आएगा। पूरी फिल्म Srikanth के इर्द गिर्द घूमती है, उनकी स्ट्रगल, उनकी सक्सेस के इर्द गिर्द घूमती है और वही फिल्म एंड होती है। और बहुत ज़्यादा पुरानी फिल्म नहीं है, 92 में Srikanth का जन्म हुआ था और अभी भी बहुत यंग है वो, अभी भी जीवन में अचीव कर ही रहे हैं। और उनका सपना जो फिल्म के ट्रेलर में भी दिखाया कि प्रेसिडेंट बनना है, तो वो प्रेसिडेंट बनने का सपना उनके मन में आज भी है। तो Srikanth की यही कहानी पे फिल्म बनी हुई है। आप फिल्म को देखेंगे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि फिल्म की कहानी उनकी स्ट्रगल जर्नी है। मैं जितना ज़्यादा बताऊंगा उतना ज़्यादा आपका मज़ा खराब होगा थिएटर में जाके जब आप देखेंगे उस फिल्म को। तो मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, मैं बताऊंगा फिल्म में अच्छा क्या लगा और अच्छा क्या नहीं लगा। तो फिल्म की बाकी चीज़ों की तारीफ एक तरफ और Rajkummar Rao की एक्टिंग एक तरफ। उन्होंने एक नेत्रहीन इंसान का किरदार निभाया और ऐसे ही निभाया है कि मतलब आपने सिनेमा में बड़े पर्दे पर लोगों को एक्टिंग करते देखा होगा, लेकिन ऐसी एक्टिंग बहुत कम देखने को मिली होगी और शायद आपको याद भी ना होगी इतनी अच्छी एक्टिंग कब लास्ट आपने किसी को करते हुए देखा। बहुत शानदार अभिनय, बहुत शानदार काम, कैरेक्टर में घुसे हुए हैं, जिस तरीके से वो फेशियल एक्सप्रेशन दे रहे हैं, मतलब आपको एहसास ही नहीं होगा कि ये इंसान देख सकता है और ये ऐसा कैरेक्टर प्ले कर रहा है जो देख नहीं सकता। बहुत शानदार अभिनय उन्होंने किया है और मुझे लगता है कि इस साल के अवार्ड्स वो डिजर्व करते हैं और उनको मिलेंगे भी। बहुत अच्छा किरदार निभाया और बहुत अच्छे तरीके से निभाया कि मतलब आप उस किरदार से प्यार करने लगेंगे, आप उसकी हार में अपनी हार ढूंढेंगे, आप उसकी जीत में अपनी जीत ढूंढेंगे, उसकी खुशी में अपनी खुशी ढूंढेंगे। तो Rajkummar Rao भाई अमेजिंग, अमेजिंग वर्क। इसके अलावा बाकी एक्टर्स ने भी बहुत अच्छी एक्टिंग करी है। Jyothika, Sharad Kelkar, Alaya F का भी ठीक ठाक रोल है तो उन्होंने भी अच्छा काम किया है। और एक्टिंग वाइज देखें तो सब अच्छा है, सब बढ़िया है। फिल्म की कहानी बहुत अच्छी है, डायलॉग्स बहुत अच्छे लिखे गए हैं, जिस तरीके से वो किरदार वो डायलॉग्स को बोलता है तो और इम्पैक्ट लेकर आता है, तो डायलॉग्स की तारीफ होनी चाहिए। स्क्रीन प्ले की भी तारीफ करी जा सकती है, थोड़ी सी कमियां हैं जिसमें मैं कमियों में बात करूंगा, लेकिन एक बांधे हुए रखता है। शुरुआत बहुत अच्छे से हो जाती है, बहुत जल्दी कहानी अपने पेस पर आ जाती है, तो बहुत अच्छी है। बीजीएम बहुत अच्छा है, डायरेक्शन सब अच्छा है, मतलब बहुत कम कमियां हैं इस फिल्म के अंदर। अगर देखा जाए तो अच्छा क्या नहीं लगा, फिल्म की लेंथ थोड़ी कम हो सकती थी। फर्स्ट हाफ बहुत तेज जाता है, बहुत बढ़िया जाता है, आप Srikanth के साथ रिलेट करना शुरू कर देते हैं, Srikanth की जर्नी में आप जुड़ जाते हैं। सेकंड हाफ थोड़ा सा पहुंचता है, कहानी, कहानी थोड़ी खिंच जाती है, मुझे लगता है दस पंद्रह मिनट कहानी को कम किया जा सकता था। एंड में एक Srikanth के कैरेक्टर में एक चेंज आता है, वो चेंज मुझे लगता है थोड़ा सा पहले आ जाता तो और अच्छा लगता, लेकिन ठीक है, वो जिस तरीके से उसको ख़त्म कराया उन्होंने वो अच्छा हो गया। लेकिन कमी देखा जाए तो एक लेंथ की कमी हो सकती है, उसके अलावा इस फिल्म के अंदर और कोई कमी नहीं है। बहुत अच्छे से परफॉर्म किया है, बहुत अच्छे से दिखाया है हर तरीके से। मतलब जब आप ये फिल्म देखते हैं Srikanth की तो आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आना शुरू हो जाती है कि यार समाज का ये हिस्सा भी तो है, इसके बारे में मैं कभी सोचता ही नहीं, हमने बहुत शायद कम ही सोचा होगा। जिस तरीके से फिल्म के अंदर दिखाया है कि आपको ऐसे लोगों के लिए ऐसा नहीं सोचना, आपके दिमाग में बिल्कुल वही सवाल आएंगे कि आज तक मैं ऐसा ही सोचता आया। तो ये फिल्म बहुत सही जगह पर हिट करती है आपको, आप समझते हैं, उनकी भावनाओं को समझते हैं और एक सवाल उठना शुरू होता है मन में कि क्यों बराबरी नहीं है, क्यों उनको उनके अधिकार नहीं मिलते। हालांकि इस फिल्म में जो दिखाए हैं काफ़ी हद तक एंड में दिखाया है कि अधिकार उनको मिलने शुरू हो चुके हैं, लेकिन एक मानसिक तौर पे जो समाज की नज़र है वो वैसी नहीं है अभी भी।
तो वो फिल्म दिखाती है। एक फिल्म का बहुत ज़बरदस्त डायलॉग है कि जहाँ Srikanth बोलता है कि मैं भीख नहीं मांगना चाहता, तो आपके दिमाग में ये हिट करता है कि आज तक जितने फिल्मों में हमने देखा, मोस्ट ऑफ द फिल्म्स में ऐसे किरदारों को हमने देखा है कि वो भीख मांग रहे हैं या ट्रेनों में भीख मांग रहे हैं। तो आपने आज तक ऐसा नहीं देखा कि बहुत बड़ी पोस्ट पे, बहुत ऊंचे पदों पर, बहुत अच्छी कंपनियों में काम करते हुए इन लोगों को, हालांकि प्रतिभा की कोई कमी नहीं होती, लेकिन उन्हें इक्वल मौके नहीं मिलते। जैसे कि मुझे भी याद है फिल्म देखते हुए मेरे दिमाग में चीज़ें आ रही थी कि मैं जब स्कूल में पढ़ता था तो मेरे स्कूल में भी टीचर्स आते थे और वो म्यूजिक टीचर होते थे जिन्हें दिखता नहीं था, उसके अलावा हमें और कोई नहीं दिखा। किस तरीके से कई चीज़ों से इन्हें वंचित रखा जाता है। तो फिल्म जब आप देखते हैं तो आपके मन में ये सवाल उठते हैं और आप मोटिवेशन और फील करते हैं कि Srikanth जो कि देख नहीं सकता था, बहुत सारी चीज़ें नहीं कर सकता था आपके मुकाबले, वो जीवन में इतनी परिस्थितियों से लड़ता है और इतने आगे तक पहुंचता है, तो मैं क्यों नहीं। तो बहुत अच्छी एक इंस्पिरेशनल मूवी है, आप थिएटर में जाकर इस फिल्म को जरूर देखें। ऐसी फिल्म दर्शक डिजर्व करती है। आप जाएं, देखें, अपने परिवार के साथ देखें, अपने छोटे बच्चों के साथ, बड़े बच्चों के साथ, सबके साथ देखें। अच्छी फिल्म है, बढ़िया फिल्म है, कम बनती है बॉलीवुड में ऐसी फिल्म है जहाँ अच्छी परफॉर्मेंस के साथ, अच्छे डायरेक्शन के साथ ये बनी हो। तो आप फिल्म को जरूर जाके देखें। मैं फिल्म को पाँच में से पाँच स्टार देने के लिए तैयार हूँ, मैं दे रहा हूँ। आप फिल्म को जरूर जाके थिएटर में देखें, एक अच्छी फिल्म है। आपको ये फिल्म कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं। लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम अगले हफ्ते फिर आएंगे नई वीडियो के साथ और इस बार स्टूडियो से आएंगे। जल्दी डालना था, टाइम से डालना था, इसलिए घर से कर दिया। ठीक है, मिलते हैं।